नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। एक नजर डालेंगे उत्तराखंड की खबरों पर। मुख्यमंत्री पद पर ताजपोशी के बाद तीरथ सिंह रावत के मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। उनके मंत्रिमंडल में 11 मंत्री शामिल होंगे। बता दें, राजभवन में आयोजित कार्यक्रम में सभी मंत्री शपथ लेंगे। छह बार के विधायक बंशीधर भगत नैनीताल की कालाढूंगी विधानसभा से विधायक हैं। अब उन्हें कैबिनेट मंत्री बनाया जाएगा। वहीं बिशन सिंह चुफाल पिथौरागढ़ की डीटी हाट सीट से विधायक हैं, लेकिन बदले हुए सियासी समीकरणों में चुफाल की वरिष्ठता को देखते हुए उनके मंत्री बनने की चर्चा तेज है। साथ ही मुन्ना सिंह चौहान बीजेपी के तेज तर्रार विधायक हैं। वो चार बार के विधायक रह चुके हैं। मुन्ना सिंह चौहान के भी मंत्री बनने की चर्चा तेज है। संघ पृष्ठभूमि के अरविंद पांडे बीजेपी के वरिष्ठ विधायक हैं। उनका भी मंत्रिमंडल में शामिल होना लगभग तय माना जा रहा है। वहीं हरक सिंह रावत साल 2017 में कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हुए थे, वो भी मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। साथ ही टिहरी की नरेंद्र नगर सीट से विधायक सुबोध उनियाल साल 2017 में भी कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में वो भी शामिल हुए थे, उनके भी मंत्री बनने की चर्चा तेज है। साथ ही यशपाल आर्य, सतपाल महाराज, धन सिंह रावत, रेखा आर्य, महेंद्र भट्ट और ऋतु खंडूरी भी मंत्रिमंडल में शामिल होंगे। मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने पवेलियन ग्राउंड देहरादून में आजादी के 75वें वर्ष पर आयोजित अमृत महोत्सव का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने देश की आजादी से संबंधित कई स्मृतियों पर आधारित प्रदर्शनी का अवलोकन भी किया। इस दौरान सीएम तीरथ सिंह रावत के साथ मेयर सुनील उनियाल, सांसद नरेश बंसल, मुख्य सचिव ओम प्रकाश सहित तमाम कार्यकर्ता मौजूद रहे। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी ने आत्मनिर्भर भारत की जो कल्पना की थी उसे मोदी सरकार पूर्ण करने का कार्य कर रही है।
हमारे अपने साथ में अपने सांसद नैनीताल, पूर्व में प्रदेश के अध्यक्ष रहे हमारे, तो बहन और भाइयों, पत्रकार मित्रों, आप सबको नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं। मित्रों, बहनों, भाइयों, आज साबरमती से।
उत्तराखंड में बीजेपी को प्रदेश अध्यक्ष का नया चेहरा मिल गया है। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने विधायक मदन कौशिक को उत्तराखंड बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष नियुक्त किया है। ये नियुक्ति तत्काल प्रभाव से लागू कर दी गई है। अब मदन कौशिक ने बंशीधर भगत का स्थान ले लिया है। इसकी सूचना राष्ट्रीय महासचिव एवं मुख्यालय प्रभारी अरुण सिंह ने दी है। मदन कौशिक के प्रदेश अध्यक्ष बनने पर राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने भी उन्हें बधाई दी है। उन्होंने लिखा, आदरणीय मदन कौशिक जी को बीजेपी यूके का अध्यक्ष नियुक्त किए जाने पर हार्दिक बधाई। मेरा पूर्ण विश्वास है कि मदन जी की कुशल नेतृत्व में पार्टी 2022 में चुनावों में सफलता अर्जित करेगी। उत्तराखंड में केदारनाथ धाम के कपाट 17 मई को सुबह 5 बजे से भक्तों के लिए खोल दिए जाएंगे। वेद पाठियों और तीर्थ पुरोहितों ने पूजा पाठ के बाद शुभ मुहूर्त निकाला है। ऊखीमठ के ओमकारेश्वर मंदिर से बाबा केदार के कपाट खुलने की घोषणा हुई है। केदारनाथ धाम के कपाट खोलने के लिए 13 मई को भगवान भैरवनाथ की पूजा अर्चना की जाएगी। इसके बाद 14 मई को बाबा केदार की डोली फाटा में विश्राम करेगी, जिसने ऊखीमठ के प्रस्थान किया था। 15 मई को ये डोली गौरीकुंड और 16 मई को केदार धाम पहुंचेगी। वहीं 17 मई को सुबह 5 बजे भगवान केदारनाथ के मंदिर के कपाट खोल दिए जाएंगे। पेशवाई के बाद शाही स्नान के जुलूस ने नागा संन्यासी और किन्नर संत एक बार फिर से श्रद्धालुओं के लिए आकर्षण का केंद्र बन गए हैं। नागा संन्यासियों और किन्नर संतों के दर्शनों के लिए जुलूस के रूट पर भारी भीड़ उमड़ी और घंटों इंतजार भी किया। दर्शक किन्नर संतों और नागा संन्यासियों का आशीर्वाद लेने के लिए श्रद्धालुओं में होड़ मची रही। किसी ने फूल बरसाकर तो किसी ने पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया। संतों ने भी प्रसाद स्वरूप फूल टॉफी देकर अभिवादन स्वीकार कर आशीर्वाद दिया। दुकानदार, यात्री और स्थानीय निवासी अपने प्रतिष्ठानों, घरों की छतों, बालकनी और सड़कों के किनारे पर खड़े रहे। साधु संतों पर पुष्प वर्षा कर उनका स्वागत करते रहे। वहीं किन्नर संतों और सन्यासियों ने भक्तों पर सिक्के और पुष्प की बारिश की, जिन्हें ग्रहण करने के लिए लोग झपटते दिखाई दिए। उत्तराखंड की खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.